हलो जी कैसे हो आप सब पहले तो मुह मीठा कर लीजिए देखिए गुलाब जामुन इसमें कौन सवाल आपको पसंद है आप कोमेंट करके बताईएगा एक तो इस तरीके का है पापा जी ना दोनों टाइप के लेकर आएए शाम को गुछ ना गुछ लई आते हैं और हाँ अखरोर तो रखे दे मैं ला रखे दे बदाम नी थे बदाम खतम हो रखे दे तो देखिए पापा जी काजू ले आएए आपको दिख रहा होगा बदाम है अखरोट है दाक भी है यह देखिया पर सबसे इंपोर्टेंट चीज है जो हम बाबु को भी खिलाते हैं थोड़ा अब बहुत तेष्टी हैं बहुत अच्छा है अबी थाएज यह देखिए अब्बब फेलागा बबी खाओ अब अब्ड़ी किला रियो पह आपकाई तो सब मियान को किलाए जारें प्रांग बिता खालें कैसे है आपकाई यह दोड़ा जा अभी मुवला खतम कर लें फिर और खाली हो अब हम खाएंगे दूसरा टाइप का गरम एकदम बापा-जी बढ़िया अब रखाओ लास्ट गुलाब जामुन रखा है विहान मैं काऊंगी ममा काएगी अचे तरको अबेको खाना को खाना है यहां मत-कींडा बिटा बनाते हैं कि कैसे वजन कम करना है कि खालो आप भी सवा आठ बच्चुके हैं सुरह के मैं नहाली थी और यह दिंदी में शायर तेडी लगा दी कहां लगाई है देखना कहां जारी है अब ठीक लग रही है अभी भी नहीं है अब ठीक लग रही है तो मैं क्या थेरी थी उठते ही मेरा एक काम होता है मैं वह पहले निपता दिप कि अभी वीहान उठा नहीं है मैं अज सुबह सड़े साथ वजे उठ गई थी और आप मेर को प्रीज डांट ना मत आज के कोमेंट्स नहीं पढ़ोंगे आज विटियो के नीचे आप कितने कोमेंट्स कर देना कि चार चार गुलाब जामु नख अजिए 65 kg तो मैं लिख रही हूं 65 kg और 65 kg यहां ना मेरी कुछ आखरी में सीनरी रखी थी मैं उस घर रख रही हूं उस घर में लगा लेंगे क्योंकि यहां पर लगा भी नहीं रखी गया तो वह अच्छे से जच जाएगा ना पापाजी का तो चली मैं आप तो दिखा भी देती हूं यह देखी आप रहके दिखाती हूं आपस एक यह वाली सींग्री है ठीके ची और एक ये वाली है और बएक और भी है वह भी निकाल लेते हैं यहां फिर वह देखिए यह कुछ इस तरीके से दिखती है यह भी निकालते हैं क्या जमें वोइट वोश भी करना है अरे क्या हो रहा है यह देखिए आप यह पेंटिंग है और मुझे लग रहा है जहां तक कि पापा जी आगे हैं पापा जी आगे आप अरे वाँ वीहां भी जाग गया देख लो जी सुभे उठ खाया बस अभी सोके वीहां आज क्या बनाओगे पापा जी खाने में मैंने पी इस तरह बना दिया था हल्वा बनाना थे अब्याद मेरे पास थे पापा जी आप सुरह देखो वही सेम डू सेम वही हरकते वीहां तेरी भी मनी मन हसता है मोटर मैंने चला दिया है और अब हम चलते हैं उस घर में देखते हैं देखेंगे है ना अच्छारी यह देखो आप यह है हमारा वह जो हम करेंगे इस मतलब दिवारों पे आपको मैं कैसे दिखाऊंगे यह देखनी चीए पेंट वेंट का काम शुरू होने लग रहा है अब तो रुक्की होगा अब तो सबहाट हुए आप से दिन में बैठके करेंगे और यह देख लीजिए आप पापाजी ने कितने अच्छे से जो वेस है वो तेयार कर दिया है कर दिया है ना कर दिया है आगी ममा ममा आगी आगी का लेके जाओं तरको मैं आगी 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 एक और एक और मार ले आगी एक तेद्वे एक मेरे मत्र मत्रू एक मेरी शोन पापड़ी एक मिर रसगुल्ला रसगुल्ला एक मेरी जोदे मन्ड अए मेली पूम मेरी प्याली चीदना जुक्षी मेरी बंदरिया मेरी बाबू ओय मेली बाबु ममा कैशी है अच्छा ममा को पाली करियो पाली कर दे ममा को विहान बेटा वना ममा कर देगी कर दे पाली कर दे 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 कर द मम्मा मा मम्मी विहान मुझे पाली नहीं कर रहा है देख लो मम्मा को प्याली नहीं करता नानी को पाली करता है नचरे हैं, इंवस सबस्स्टेग। मर अश्रें, ये नो तंगी है? नुए नीका है ? ड्रामा, ड्रामा ये ढ्रामा इप्ती है इंनी कर दी न स्माइल पीज अभी तो हमारे दिन की शुरुवात हुई है आज तो बहुत कुछ करना है और एक चीज मैं आप सब के साथ शेयर करना वाली हूँ कि हाँ अभी हाँ मैं हमेशा लाइफ में बहुत पोजिटीव रही थी लेकिन लाइफ में जो इंसिडेंट हुए उसके बार काफी लाइफ में नेगटिंग हो गई थी अपसे रहती थी बट अपसे मैं ठान ली है मेरे फेस की जो यह स्माइल है यह नहीं जानी चाहिए मेरे तो अब हमेशा खुश रहना है हसना है मुस्कुराना है और लाइफ को धेर सारा मतलब लाइक पार्टी एक पार्टी की तरह लाइफ को एंजोए करना है और अपनी वो दुख वाले जो पार्ट को बाई बाई बोलना है और मज़ से रहना है जंदगी में और अच्छ से रह है एन्जोय करना है अपनी life को fully और देख लेना आप लोग का जा है 溫िक बोल रही हूं साइट है देख लेना आप मेधी हमेशा लाइफ में खुश रहेगी और मजेसे रहेगी और अपनी life को fully आ इन्जोय भी करेगी और अपनी favorite बनके दिखाएगी और किसी और की मुझे को जरूरत क्या मैं तो खुद से ही प्यार something like that करेंगे हम और खुश रहेंगे मजे लेंगे अपनी life में full और बस हसते रहेंगे और smile करना मैं नहीं छोड़ूंगी अब बिलकुल भी यह smile मेरे face से नहीं जाएगी ठीके जी तो चलिए और आभी מाग अब छिए और मेरे बाल खुल यह बहुत अच्छे लगते हैं खुले बाल अच्छे लगता है मिरे उपर तो मैंने का हमेशा बाल भांद के रखती हूँ तो बालों को खुला भीमा रखना चाहिए ना पाल पाल को खुलामी रखना चाहिए ना